नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। दिल्ली हाईकोर्ट से मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पत्नी को बड़ा झटका लगा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने सुनीता केजरीवाल से सोशल मीडिया से एक वीडियो हटाने के लिए कहा है। ये वीडियो कोर्ट के अंदर की एक सुनवाई का है। वीडियो में अरविंद केजरीवाल कोर्ट के अंदर जज के सामने अपनी दलीलें रख रहे हैं। ये वीडियो 21 मार्च का है, जब केजरीवाल को ईडी ने गिरफ्तार किया था। वहीं दूसरी तरफ राउज एवेन्यू कोर्ट ने 15 जून को दिल्ली शराब घोटाला मामले में सुनवाई की। इस अर्जी में केजरीवाल ने अपनी पत्नी सुनीता केजरीवाल को अपने मेडिकल चेकअप में वीसी से शामिल होने की इजाजत मांगी, यानी Video Conferencing के जरिए यहां पर पत्नी को शामिल करने की मांग की गई है, जिस पर कोर्ट ने यहां पर कहा है कि 19 जून को सुनवाई करेगा। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि सीएम केजरीवाल के बाद पत्नी सुनीता भी मुश्किलों में फंस चुकी हैं और केजरीवाल क्यों चाहते हैं कि उनकी मेडिकल टेस्ट में सुनीता केजरीवाल मौजूद रहें। इसी पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief DrManishKumar. Sir, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये क्या लॉजिक है, मतलब अगर मेडिकल टेस्ट हो तब भी सुनीता केजरीवाल मौजूद रहें और इधर के, सुनीता केजरीवाल ने जिस तरह से वीडियो अपलोड किया है उसके बाद भी यहाँ पर वो एक कानून के शिकंजे में फंसती दिख रही हैं।
देखिए, सुनीता केजरीवाल के भी जेल जाने का समय आ गया है, क्योंकि ये जो कहते हैं गुनाह अजीम है, ये जो है बड़ा ही खतरनाक काम कर दिया। ये काम नहीं करना था। इनको हर चीज नौटंकी नजर आता है, ये नहीं चलेगा। और जो फैसला कल आया है वो एक्स पार्टे है, मतलब बिना सुनीता केजरीवाल को सुने ही फैसला लिया गया है। मतलब the court is so convinced कि प्राइमा फेसी जो है वो उनको लग रहा है कि तो बाप रे बाप, ये तो पाप हो गया, ये how can you do that, immediate इसको जो है इसके ऊपर प्रतिबंध लगाओ। अब आगे सुनवाई होगी, लेकिन चार पांच चीजें कोर्ट में एक के बाद एक चल रही और हर जगह जो है इसको गच्चा लग रहा है, क्योंकि जज लोग को भी अब समझ में आ गया ये तो नटवर लाल है भाई, ये लोग ये झूठ बोलते हैं।
जी।
आप देखिए, पानी का ही मसला चल रहा था, सुप्रीम कोर्ट से डांट लगी ना।
कानून का मजाक बना रखा है लोगों ने।
कानून का मजाक ऐसा वैसा नहीं, यहां पे कहता है कि भाई तानाशाही से लड़ रहे हैं। अगर तानाशाही का पांच परसेंट भी इस हिंदुस्तान के सिस्टम में होता ना, ये केजरीवाल और उसके जितने चिंटू पिंटू हैं, जितने चट्टे बट्टे हैं, वो सब जेल के अंदर होता। डेमोक्रेटिक कंट्री है, रूल ऑफ लॉ है, और लॉ हमारा लुंज पुंज है, उसी का फायदा उठा रहा है। As simple as that. झूठ बोलना पाप है, झूठ बोलना अपराध नहीं है, इसलिए पाप करते जाओ लेकिन अपराध नहीं होगा, जेल नहीं होगा। इसलिए जितना झूठ बोलना है बोल दो। एक झूठ को बोलने के चक्कर में गई ना वो रागिनी नायक, सौ करोड़ का जुर्माना, कोर्ट से फटकार लगी। एलजी साहब को भी कर देना चाहिए था। उसने ट्वीट किया था ना आतिशी मार्लेना, क्या हमें बहुत गंदी गंदी गालियां दी, गंदी गंदी बातें मेरे खिलाफ बोल रहे, उसको फटाक से करना चाहिए। ये झूठ बोलने से ये बाज आने वाले नहीं है। तो जब भी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, कोई ना कोई इसके खिलाफ जाकर केस करो कि हर बार ये झूठ बोलते हैं। मुझे किसी सुप्रीम कोर्ट के जज ने बताया, नाम नहीं बताएगा और बड़े झूठ बोल देगा। मुझे पीएमओ के अधिकारी बता रहे हैं, चोरी चोरी चुपके चुपके। किसने बताया कोई नहीं बताएगा, लेकिन ये कहानी गढ़ लेगा। तो खैर ये बात तो अलग है। कोर्ट में क्या क्या चल रहा है? कोर्ट में तो सुनीता केजरीवाल फंस गई हैं। फंसी क्यों है? क्योंकि PIL बहुत ही क्लियर है, तीन चीज की मांग कर रहा है कि SIT बनाओ, जांच करवाओ। सीबीआई भी जांच कर सकती है, कोई और भी एजेंसी जांच कर सकती है, SIT जांच कर सकती है। ये इसलिए क्योंकि ये प्री प्लान्ड साजिश है। पहले सुनीता केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कि बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं, मनी ट्रेल बताने वाले हैं, और उसके बाद आपने रिकॉर्ड कर लिया, उसके बाद उसको socialmedia में डाल दिया। आपने क्या किया? कानून को तो आपने तोड़ा ही, बिना कोर्ट के परमिशन से कोर्ट के अंदर चल रही चीजें वो बाहर कैसे जा सकती हैं? तो एक तो कानून का उल्लंघन क्या ही, इससे भी ज्यादा सीरियस मसला है जो PIL में लिखा हुआ है, आप जजेस की जिंदगी के ऊपर खतरा पैदा कर रहे हैं कि भाई इतना इतना सब कुछ बोला मेरे लीडर ने, महापुरुष है ये, कट्टर ईमानदार है, सत्य हरिश्चंद्र है, इसने ये बातें की, जज ने फिर भी नहीं माना, जज जो है वो ही बेईमान है, जज के ऊपर चल पड़ जाओ। ये कभी गाली दे रहे हैं socialmedia में जजेस को aamaadmiparty वाले, तो कल वो वायलेंट भी हो जाएंगे। तो ये बहुत ही सीरियस रिपरकशन इसका है। तो अभी अब इसकी सुनवाई होगी और इसमें मुझे लगता है कि इसमें सुनीता केजरीवाल बचने नहीं वाली है। तो पहला तो वो, दूसरा एक और मसला है, इनको एक्सटेंशन मिल गया है, बेल मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। केजरीवाल अभी लंबा जेल में ही रहेंगे, क्योंकि इधर जो जितने भी पैतरेबाजी जो हो रही थी कि अरेस्ट इलीगल है तो समन इलीगल है, ये सब सब कहानी जो है वो सेटल डाउन हो गया, मामला जो है सेटल हो गया। मनीष सिसोदिया का भी फंसा हुआ है मामला। लेकिन एक और मामला सामने आया है जो बहुत ज़्यादा केजरीवाल के लिए प्रॉब्लमेटिक है।
वो क्या है?
वो चनप्रीत का केस कल आया था। चनप्रीत जो है वो वो शख्स है जो वो एक मीडिया हाउस को हायर किया था इन लोगों ने। वो कोई बताता है कोई टीवी चैनल है, उसमें आतिशी मार्लेना के ब्रदर इन लॉ हैं, बहुत बड़े पत्रकार हैं, पहले एनडीटीवी में थे, हैं, सब मिलजुल के खाओगे। तो वहां वो काम करता था चनप्रीत, और फिर वहां से उसको छोड़ के वो aamaadmiparty के पेरोल पे था, पचपन हजार रुपये महीना उठा रहा था, ट्रांसफर हुआ है बैंक अकाउंट में पैसा, वो गिरफ्तार हो गया है। गिरफ्तारी जब हो गई तो अब वो बेल के लिए अप्लाई किया, बेल पे RouseAvenueCourt ने बेल नहीं दिया तो वो हाई कोर्ट में चला गया, जिसकी सुनवाई अभी हुई। तो कोर्ट ने कहा कि भाई क्या है, इसको क्यों पकड़ के रखे हुए हो? तो वहां कोर्ट में बहुत सारी चीजें रिवील हुई, मनी ट्रेल ढूंढ रहे थे। अब जरा सुनिए कहानी। ईडी ने कहा है कि हमारे पास से पक्के सबूत मिल गए कि लोग कहते हैं भाई पैसा नहीं, पैसा नहीं, कहाँ एक रुपया नहीं मिला, रुपया नहीं मिला। अरे भाई वो इनकम टैक्स का अधिकारी रहा है, उसको मालूम है कि कहाँ कैसे एविडेंस जो है छिपाना है। ये तो खुद थे। अब भाई ये पति पत्नी दोनों अगर राजनीति में नहीं आते तो खुदा न खास्ते लोग ईडी में ही होते, इन्हीं के डिपार्टमेंट तो ईडी में लोग जाते हैं, ईडी वाले कोई आसमान से थोड़े टपक के आते हैं, तो उनको सब कुछ मालूम होता है। अब देखिए पैसा दिल्ली में मिलेगा तब ना जब दिल्ली पैसा आया हो। हैदराबाद से गोवा पैसा जा रहा है, हैदराबाद से कहीं और जा रहा है, फिर विदेश चला जा रहा है, ये चला जा रहा है, वो चला रहा है, इस तरह की बातें बताई जा रही। लेकिन ईडी ने क्या कहा कोर्ट के अंदर कि my Lord, हमारे पास वो हवाला ऑपरेटर्स के बयान है जिन्होंने तीन लोगों को चिन्हित किया कि हैदराबाद से पैसा गोवा हम इसको देते थे। उन तीन आदमी में से एक आदमी चनप्रीत सिंह है। ये चनप्रीत सिंह जो है aamaadmiparty के पेरोल पे था और उस मीडिया हाउस में काम करता था जिस मीडिया हाउस के जरिए सारा गोवा के अंदर आउटडोर कैंपेन का ठेका जिसको दिया हुआ था। ठीक, मतलब वो अंदर से सारे लोगों को जान रहा है।
केजरीवाल को भी बहुत अच्छे तरीके से जानता है। कारण केजरीवाल जब भी गोवा जाते थे प्रचार में तो सेवन स्टार होटल में रहते थे, और वहां तो वीडियो वीडियो सब आ जाता है ना उस सेवन स्टार में। पैसा ये चनप्रीत देता था, आधा कैश आधा चेक। चेक जो है सरकारी खर्चे से, और कैश जो है जो वहां पे एक्स्ट्रा ये लोग कुछ करता होगा तो उसका जो खर्च जो है तो वो कैश में भी पेमेंट होता था। भाई ये कैश कहां से लाया, कैश कहां से ला रहे हो भाई? सेवन स्टार होटल में आप पांच पांच दिन सात सात दिन रहोगे, उसका बिल जो है कम से कम पांच लाख रुपया हो जाएगा। प्रेसिडेंशियल सुइट जो है वो उस तरह का बुक होता है इनके लिए। खैर, तो ये निकटता स्कैम के मेन अभियुक्तों के द्वारा इसकी निकटता। अब एक बात और सामने आई, और ये रिवोल्यूशन जो है वो कि भाई money trail, money trail. ED ने बताया कि इस बात के हमारे पास प्रमाण आ चुके हैं कि सत्रह करोड़ अड़तालीस लाख, सत्रह करोड़ अड़तालीस लाख रुपए हवाला ऑपरेटर्स उसने डिलीवर किया है अट्ठारह बार में, अट्ठारह खेप में पैसा चनप्रीत ही बांट रहा था वहां।
अड़तालीस
हमारे पास उसके बयान है, सब कुछ है। और इसलिए ये आदमी जो है बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ा नहीं जा सकता, क्योंकि यही उगलेगा आगे चल के राज। क्योंकि इसके पास पैसे तो रहे नहीं, ये तो एम्प्लॉय की तरह काम कर रहा था, ये तो एम्प्लॉय की तरह काम कर रहा था। इसको आदेश मिलता होगा कि भाई वहां जाओ, वहां से एक करोड़ उठा लेना, एक करोड़ में पचास लाख वहां देना, पचास लाख वहां देना, पचास। He was working as courier. तो ये अभी बेल नहीं मिलेगा तो फिर चनप्रीत जो है अगर किस्मत जो है साथ नहीं दिया आम आदमी पार्टी वालों को, ये अगर सरकारी गवाह बन गया तो सारे सवालों का जवाब इसी के पास है।
की पर्सन,
ये की पर्सन है, यही बताएगा कहां कहां पैसा कहां कहां खर्चा हो। हाँ, और ये जो वेंडर्स लोग जो थे, जो आम आदमी पार्टी के लिए काम कर रहे थे, उनके यहां जो छापेमारी हुई तो वहां वो सारे डिटेल्स जो मिल गए कि कितना कच्चा में दिया गया, मतलब कैश में, और कितना जो है वो चेक में दिया गया पार्टी के द्वारा। मिक्स मैच करने ताकि पता न चले।
भाई बड़े शातिर लोग हैं, इनकम टैक्स का कमिश्नर रहा है तो वो तो अपने हिसाब से बच के चलेगा ही। तो ये पूरी कहानी चल रही है। अब डाइवर्जन के लिए क्या करना है, तो अब ये गाली गलौज शुरू कर चुके हैं चीफ सेक्रेटरी के जरिए कि चीफ सेक्रेटरी जो है वो मीटिंग कर रहा है आर डब्ल्यू ए के साथ, तो ये वो तरह तरह की कहानियां जो है ये लोग डाइवर्सनरी टैक्टिस। लेकिन लोग भी थक गए, कांग्रेस पार्टी आ गई सामने। अब कांग्रेस पार्टी कह रही है कि नहीं, अब, अब गलती दोहराने की जरूरत नहीं, दिल्ली की जनता परेशान है, पानी मिल नहीं रहा और ये लोग टैंकर माफिया के जरिए जो है कमाई कर रहे हैं। तो वो अलग एक कंप्लेंट डाला गया है सीवीसी के जो पास कि भाई ये पानी चोर है, 17,575 करोड़ रुपए का घोटाला किया हुआ है, उसकी जांच होनी चाहिए। तो चारों तरफ से केजरीवाल घिर रहे हैं। मैं बार बार कह रहा हूं, झूठ अगर आप आदतन बोलना शुरू कर देते हैं, हर चीज में आप झूठ फरेब, लोगों को धोखा देना, तो कभी एक ऐसा समय आएगा कि आप चारों तरफ से घिर जाएंगे, तब आपके साथ कोई खड़ा होने की हिम्मत तक नहीं कर पाएगा। आपके समर्थक आपके ऊपर फिर थूकेंगे कि तुम्हारे चक्कर में हमने अपनी जिंदगी की ऐसी की तैसी करवा ली।
चलिए, इस तमाम जानकारी के लिए और सटीक विश्लेषण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो जेल में बंद केजरीवाल की राजनीति और सियासी तिकड़म अब अदालतों में भी फेल होती जा रही है। दिल्ली की जनता के साथ साथ अब अदालत में बैठे जज भी समझ चुके हैं कि ये शख्स कानून का गलत इस्तेमाल करने में माहिर है। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी ये खबर कैसी लगी। धन्यवाद।